नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में आज हम आपको अननोम बिलोम प्राणयाम के बारे में बताएंगे किस तरह से आपको अननोम बिलोम प्राणयाम करना है और इसके क्या-क्या फायदे हैं दोस्तों आईए शुरू करते हैं हम सबसे पहले दोस्तों आपको अपने हाथ को इस तरह से यह अनामिकम एभी और अंगोरे के बीच में आपको इस तरह से रखना हे और अपको एक नाप से सांस लेना है , फिर सक वाननियमी का इंगली ज़त दवा के के रिलीज कर देना है तो दोस्तो अनलोम विलोम प्रणायम जो है हम चार से पास सेकेंड में सांस लेते हैं और चार से पास सेकेंड में सांस छोड़ते हैं एसे तो दोस्तो जितना दिमीगती से करेंगे उतना ही अधिक फायदा होगा अनलोम विलोम प्रणायाम करने से तो दोस्तो धिमिगती से ही करें धिमिगती से अनेक फायदे होते हैं इसके दोस्तो अनलोम बिलोम बैसे तो एक बहुत छोटा प्रणायाम है लेकिन इसके फायदे बहुत बड़े हैं सबसे बड़ा पायदा अनुलोम बिलोम प्रणयाम रेगुलर करने से आपके प्रेशों मजीद होते हैं आपके सरीर का तनाव डिप्रेशन पूरी तरह से खत्म हो जाता है आपका पाचनतंत्र सही हो जाता है जिससे आपका सरीर स्वस्थ और निरोग रहता है कई योग गुरुओं का मानना है कि गठिया रोग में भी अनुलोम बिलोम प्रणयाम का बहुत पायदा होता है दोस्तों आपको हमारे ये वीडियो कैसे लगा हमें कमेंट करको जरूर बताएं आपको हमारे वीडियो देखने के लिए बहुत बत भेनने बाद है कर दोस्तों आपको हमारे वीडियो का बहुत पायदा है